हाय, आज मैं आपको हेलो एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग। हाँ, आज कुछ गायें हैं जो क्रॉस ब्रीडिंग काउ है, बट देसी से फर्स्ट इलेक्ट्रिशियन में ही क्रॉस है। और इनकी कुछ भैंस भी है देसी नस्ल का, और उनका वीडियो मैं आपके सामने आज दिखाने जा रहा हूँ। बट बहुत सारे चीज़ें हैं जो इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, और समय के साथ इसको बेहतर करना ज़रूरी भी है। <clears throat> कुछ गायें हैं जो बहुत ही कमज़ोर हैं, और अरे रे ये सब, ये जो गाय हैं ये भी फर्स्ट इलेक्ट्रिशियन देसी से क्रॉस ब्रीडिंग है जर्सी से, और अच्छा खासा इसका थन का बनावट है। और जो मिल्किंग कैपेसिटी है मिनिमम वन टाइम सिक्स से सेवन लीटर ये देती है। और हट हट हट, हाँ, जो थनों का बनावट है बहुत अच्छी है, और इसका फीडिंग भी कुछ हद तक अच्छे हैं, और बेहतर क्वालिटी की क्रॉस ब्रीडिंग अच्छी दूध उत्पादन वाली गाय है आज की डेट में। और मैनेजमेंट थोड़ा पुअर है। ये भैंस है, देसी नस्ल की है, इम्प्रूव की ज़रूरत है समय के साथ। इसका बच्चा पता नहीं लगता मुर्रा से क्रॉस ब्रीडिंग है या नहीं, और सीमेन के द्वारा मतलब इसको एआई कराया गया था कि नहीं वो बाद में पता चलेगा। और ये भी भैंस है, देसी नस्ल की है, मैनेजमेंट बहुत ही पुअर है, और ऐसे मैनेजमेंट में सिर्फ देसी गाय या भैंस ही टिक सकता है, नहीं तो सारे ख़त्म हो जाएंगे। ये इनका राशन स्टोर है और ये इस डेयरी फार्म के मालिक हैं। इनके पास जो हमारा चचेरा भाई है एक तरह से। और आप बताएं कि इस बिजनेस को करने में क्या-क्या प्रॉब्लम आपको क्रिएट होती है?
सबसे पहले समस्या तो है हमारे पास पूंजी की कुछ कमी है, जानवर का व्यवस्था नहीं उतना हो पा रहा है।
ओके।
आगे बोलिए सर। और इसमें जैसे फीडिंग में है, खाने में उसको क्या क्या देते हैं?
खाने में हरा भूसा कुट्टी मिला के देते हैं और दाना में ऐसे ही नॉर्मल देते हैं।
अच्छा, आपने बताया था कि ए, जो बताया गया था संधीर कुमार या समीर कुमार के द्वारा जो चूने से कैल्शियम तैयार किया उसका इफेक्ट नज़र आ रहा है?
हाँ इसको फ़ायदा बहुत किया है चूना कैसे हम वही पे जाते हैं रोज।
अच्छा, तो ठीक है, आप अपने फॉर्म पे चलिए, वहाँ भी कुछ बातें पॉइंट किए जाएंगे। और ये इनका सूखा चारा ड्राई राशन इसका ऐसे रियल में मतलब वो बोलते हैं। और इसमें ये मसूर का मसूर कुट्टी मिक्स है। मसूर का भी जो डंठल होता है सूखने के बाद गेहूँ ये सब है, तो एनीथिंग इसमें कुछ रहता नहीं है, बट थोड़ा गायों का वो भर रहता है। इसमें सरसों का खल ये इन्होंने बनाया, फूलने के बाद वो जो गायों को सरसों का जो खल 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 है वो देते हैं। जिस तरह से हमारे फार्मर जो हैं मेहनत करते हैं, उस तरह से इनको रिजल्ट जो है बहुत कम मात्रा में पैसे के रूप में मिल पाता है, क्योंकि इनकी ब्रीडिंग भी इम्प्रूव नहीं हो पाती है और जो मैनेजमेंट है, एक सचडोल जो होता है फीडिंग का रोल है, वो फीडिंग भी सही से नहीं करा पा रहे हैं, जिसके इसकी मेन परेशानी जो है मिल्किंग की कैपेसिटी भी कम होना। अब ज़्यादा फीड अगर ये देते हैं तो मिल्किंग की कैपेसिटी इसकी कम है, तो उस मुताबिक इनको बेनिफिट नहीं मिल पा रहा है। इसका सबसे बड़ा एक और कारण है कि ब्रीडिंग को इम्प्रूव करते करते इनको सीखना है कि फीडिंग में हम और कैसे बेहतर बना सकते हैं, कम से कम रुपये में अच्छा फीड तैयार करके इनको हम दें। और इनका जो मैनेजमेंट है, रख रखाव है, कई सारे बीमारियां यहाँ पे बारिश में पानी भर जाता है या बीमारियां उत्पन्न होने का खतरा रहता है। ये हंड्रेड परसेंट बिजनेस रिस्क में चलता है और ना ही इंश्योरेंस कराते हैं और ना ही वैक्सीन लगवाते हैं, जिसके वजह से कई परेशानियां खड़ी हो सकती है। और आगे क्या बताना चाहते हैं सर इसके बारे में? कुछ आपके नज़र में क्या इम्प्रूव होना चाहिए या क्या सिस्टम आपका सोच कुछ है इसके आगे, मतलब कि क्या करना है इस क्षेत्र के अंदर?
आगे तो हम यही कहना चाहते हैं कि और दो चार जानवर रहता तो व्यवस्था बनाते हैं और दूध उत्पादन करते बेचते हैं तो कुछ चलता है।
इस सर का कहना है कि आने वाला समय में हम बेहतर मतलब फॉर्म बनाने का इच्छुक हैं और ब्रीडिंग पे भी काम करेंगे लगता है, और जो फीडिंग है कम से कम रुपए में अच्छा खाना कैसे इसको खिलाया जाए जिससे कि ज़्यादा उत्पादन भी मिल्किंग का करे और इनका शरीर भी बेहतर हो से हो जाए, जो इनके बच्चे आएंगे वो अच्छे क्वालिटी के जन्म लेंगे। तो जानकारी तो है, लेकिन जो गांव में ज़्यादातर समस्या मिलती है ये सब क्षेत्रों में, इस बिजनेस में, वही इनको फील करना पड़ रहा है जो शुरू स्टेज में।
जैसे जैसे इनकी जनरेशन अपडेट होगा या इनका नस्ल जो है बेहतर होता जाएगा गाय भैंस का सीमेनिंग के द्वारा, वैसे वैसे इनकी दूध की जब ज़्यादा उत्पादन होगा तो बेनिफिट भी ज़्यादा आने लगेगा। अच्छा सर, मिनरल के बारे में मैं बात करना चाहता हूँ, इसका क्या मतलब आपको कुछ पता है सर, या जानते हैं मिनरल देने या ना देने से क्या होता है?
मिनरल देने से बहुत फ़ायदा है। मिनरल देने से पहले तो समूचा प्रोटीन मिलता है जानवर का और ताकत बढ़ जाता है। बियान होने के बाद फिर दोबारा पाई खाने का क्षमता हो जाता है, दूध बढ़ जाती है। न देने से तो बहुत परेशानी दिक्कत होबे करती है।
बहुत अच्छा सर ने बताया है, ये जो बातें हैं और समझने के लायक है। जो जो परेशानियाँ निजी तौर पे जो गांव घरों में फील होता है गाय भैंस को पालने में, वो इन्होंने दर्शाया है किस तरह से परेशानी होती है। शायद ये मुर्रा नस्ल की काफ है, इसको मैनेजमेंट किस तरह से होता है, इसका डिवर्मिंग किया गया कि नहीं, अब बहुत सारे रीजन हैं इसके पीछे, अब पता नहीं इन्होंने कैसे किया है, लेकिन अगर जानकार बने और सुरक्षित रहें, मेरा यही इन सभी से रिक्वेस्ट है। और ये भैंस भी है, देसी नस्ल की है, बट है हट हट, अच्छा खासा थन है और देख सकते हैं तीन से चार पाँच लीटर तक ये दूध दे सकती है वन टाइम। हट, फीडिंग अगर सही रहने से, मिनरल मिलने से पाँच लीटर तक इसकी थन के मुताबिक दूध दे सकता है। अच्छी खासी भैंस है, रंग रूप थोड़ी सी सिंग विंग टूटी है और बदमाश होगा। और इसके जो वो है वो भी अच्छी है। और एक और भैंस है, देसी नस्ल की है, लेकिन शायद अच्छी स्थिति में है, मिनरल की शायद कमी हो सकती है। तो आप अपने कमेंट में ज़रूर बताएं। ये लास्ट में आपको एक हम काफ जो है इससे आपको मुलाकात करवाते हैं। ये काफ जो है शायद ब्रीड मुर्रा की है, सीमेनिंग के द्वारा तैयार किया गया है। लेकिन इसका जो काफ स्टार्टर बनता है जो इसको देने के लिए, ये जो 12 से 14 महीना में तैयार करने का जो टेक्निक है बछड़ी का, पता नहीं कर पाते हैं या नहीं। अच्छे काफ हैं, लेकिन कैसे इसको तैयार करते हैं इस पे डिपेंड होगा। तो चले दोस्तों, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।